हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा कि अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। उसी के साथ साथ free stock market classes, yes कल है सैटरडे और इस चैनल के ऊपर आप लोगों को कुछ ना कुछ नया सीखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो सुबह साढ़े दस बजे इस चैनल के ऊपर भी एक वीडियो आने वाला है, जरूर इस वीडियो को देख लेना। लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बात होने वाली केवल एक ही स्टॉक के बारे में एंड वो है Dixon Technologies. यस, डिक्सन से रिलेटेड बहुत सारे सवाल आते ही रहते हैं एंड उसी से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स भी जरूर मैं आप लोगों को हाईलाइट करके बताना चाहूँगा। सो ये तो स्टॉक आप सभी लोगों को पता है कि इसके भी सस्ते दाम में पहले ज़माने में हम लोगों ने देखा था, राइट। अभी भी मतलब याद है दो हज़ार, ढाई हज़ार के आसपास देखने को मिला था, उसके बाद सात हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह, बीस हज़ार तक गया था। बिल्कुल भी सोचा नहीं था कि इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देगा। हाँ, इतना सोचा था कि अच्छा रिटर्न्स मिल सकता है, बट इतना बिल्कुल भी नहीं। बट बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस इसने दिया है। उसके पीछे के बहुत सारे रीजंस भी है, लॉजिक्स भी है। चाइना के साथ बीच में जो इंडिया का बहुत सारे चीज़ें हम लोग को देखने को मिला था। मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में अगर मैं बात करूँ तो इसकी भी एक ज़बरदस्त मोनोपोली है, राइट। उस लेवल पे अभी तक कोई भी काम नहीं कर रहे तो उसको इसका एडवांटेज मिल गया। ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो कि आप लोगों को यहाँ पे पता है। पीएलआई स्कीम बीच में लाई गई थी, उसमें भी इसको ज़बरदस्त फ़ायदा यहाँ पे मिल गया, जो जिसमें पीएलआई स्कीम जिसको मिलने वाली है फ़ायदा, पर ये कंपनी उसके साथ डील नहीं करती। तो जो कंपनी डील करती है उसके साथ इन्होंने पार्टनरशिप की। इंडियन ही कंपनी है बोट, आप लोगों ने सुना होगा। यस, तो इस कंपनी का जो मैनेजमेंट है बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे काम करते हुए देखने को मिला है। उनके एक्शंस आराम से बता देते कि कंपनी आगे यहाँ पे क्यों बढ़ सकती है। एंड इसी के वास्ते हम लोग कह सकते हैं कि इतना सब कुछ होने के बाद, मतलब स्प्लिट सब कुछ हो जाने के बावजूद भी आज हम इस कंपनी को होल्ड यहाँ पे करते हैं। सो सबसे ज़्यादा पॉपुलर यही सवाल आता है कि सर क्या ये वापस बीस हज़ार पहुँच सकता है? देखिए, कंपनी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करेगी बीस क्या वो दो लाख भी जा सकती है। हमें परफॉर्मेंस देखना पड़ेगा, राइट। एंड जो भी चीज़ें चलती है एक्सटर्नली वो भी उस कंपनी को फेवर करनी चाहिए। जैसे कि मैंने लास्ट टाइम बताया कि ये दो से बीस हज़ार गया क्यों, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें भी इसके फेवर में हम लोग को एक ही टाइम पे आती हुई देखने को मिली, तो इसीलिए ये कंपनी को बहुत ज़्यादा फायदा भी हुआ है। सो वैसी अगर चीज़ें रिपीट होती रहती है तो why not, अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिला तो शेयर आराम से हम लोग को आगे ग्रो होते हुए भी देखने को मिल सकता है, बट उसके लिए टाइम भी लगेगा। सो डिक्सन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अभी हम लोग को यहाँ पे देखने एंड कुछ पॉइंट्स जो मैं हमेशा आप लोगों को थियोरेटिकली बताते रहता हूँ, राइट, वो आज मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रैक्टिकली भी मतलब कुछ पॉइंट्स वही दिखाने वाला हूँ, तो आप लोगों को आगे की रणनीति के लिए इस चीज़ का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो सकता है। सो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं डिक्सन टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री कंज्यूमर से रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स की अगर हम लोग बात करें, इलेक्ट्रिक से गैजेट जितने भी रहते हैं, सीसीटीवी की बात करें, वॉशिंग मशीन की बात करें, होम अप्लायंसेस की बात करें, राइट, टेलीविजन की बात करें, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग की बात करें, बहुत सारा लंबा लिस्ट है। तो इसमें ही इन लोगों का ज़बरदस्त योगदान है। एंड जैसे कि आप लोगों को पता है ये कंपनी क्यों आगे है, मोनोपोली। मैंने बीच में एक वीडियो भी बनाया था एडवांस फंडामेंटल एनालिसिस के पार्ट्स में, अभी भी आगे भी बनाने वाला हूँ, तो वहाँ पे भी मैंने कहा था कि सबसे मेरा अगर कोई फेवरेट पार्ट है तो वो रहता है मोनोपोली, जहाँ पे आपका बराबर का कोई है ही नहीं, या फिर है बट आपको कोई टक्कर ही नहीं दे पाएगा। तो ऐसे कंपनीज बहुत आगे बढ़ते हैं, क्योंकि कोई अच्छी न्यूज़ आ गई तो इस कंपनी को ही सबसे ज़्यादा फायदा मिलता है। मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा अभी मोनोपोली कैसे है इस कंपनी की, बट मार्केट कैप देखना दोस्तों, स्मॉल कैप वाली कंपनी आज लार्ज कैप बन गई है। 26,000 करोड़ का मार्केट कैप है, आराम से ये लार्ज कैप मतलब हम कह सकते हैं अभी ये मेंटेन रह सकता है लार्ज कैप में। एक बार आप लोगों ने 20,000 करोड़ का लेवल अचीव कर लिया मतलब आप लार्ज कैप नहीं होते, आपको वो मेंटेन करना पड़ता है। सो हम कह सकते हैं कि कंपनी अभी लार्ज कैप बन चुकी है। हम लोगों ने स्मॉल कैप से शुरुआत की थी, बाद में मिड कैप बन गई, धीमे धीमे करके हम लोगों ने थोड़ा थोड़ा ही क्वांटिटी उठाया था। मैं आज भी कहता हूँ ऐसा कोई बात नहीं कि मैंने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी उठाया था, बट येस मैं हमेशा जो भी नई कंपनी रहती है, जो शुरुआत करती है, छोटी कंपनी होती है, उसमें धीमे धीमे करके शुरुआत करता हूँ, बट आगे जाके बहुत ही अच्छा खासा फायदा उसको मिल जाता है। देन अगर हम लोग बात करें तो बाकी की चीज़ें तो आप देख सकते हैं। देखिए पीई रेशो, बहुत सारे लोग इसी पीई रेशो को पकड़कर बैठ गए जब ये कंपनी बहुत ही हायर लेवल पे चल रही थी। सिर्फ पीई रेशो को देख के डिसीजन लेना मतलब बेवकूफ़ी है। मतलब जो अगर आप लोग फाइनेंस की स्टडी करोगे ना तो वहाँ पे बताया जाता है 6.6 का पीई रेशो मतलब परफेक्ट पीई रेशो है। इस तक स्टॉक आने तक वो स्टॉक खत्म हो गया होगा, राइट, उसकी कोई डिमांड ही नहीं रहेगी। तो याद रखना, अगर कोई आपको ये बता दे कि 6.6 पी रेशो, समझ लेना कि वो फाइनेंस के बैकग्राउंड वाला यूजुअली नहीं रहेगा, राइट, क्योंकि वो किताबें पढ़कर आप लोगों को ये चीज़ें बताएगा कि 6.6 के ऊपर चले जाना, जो कि प्रैक्टिकल लाइफ में ये चीज़ें काम नहीं, बिल्कुल भी नहीं करने वाली है। आपको डिमांड सप्लाई देखना पड़ेगा, फ्यूचर के रिक्वायरमेंट क्या है वो देखना पड़ेगा, राइट। एक ज़माने में नोकिया भी किंग था, आज नोकिया को कोई पूछता भी नहीं है। तो इसीलिए ये चीज़ें देखनी पड़ती है। सिर्फ पी रेशो के चक्कर में जाओगे और सस्ता माल उठा लोगे, 6.6 का पी मिल रहा है इसीलिए, तो बैंड बच सकती है। यूजुअली कौन सी कंपनी मिलेगी पता है आपको? सरकारी। अभी मार्केट में फिलहाल तेज़ी है इसलिए सरकारी कंपनी भी भाग रहे हैं, वरना ये पी रेशो के जो ऐसी कंपनी है ना जो स्ट्रगल करती है वही आप लोगों को इसी लेवल पे यहाँ पे मिल जाएगी। तो संभल कर ना, सिर्फ यही चीज़ें देखकर निवेश करोगे तो प्रॉब्लम हो सकता है। रिसेंटली भी कंपनी के नंबर्स देख सकते हो, क्वार्टरली जो थे वो भी कमाल के हम लोग को देखने को मिले थे। देन दोस्तों जो डेटा मैं हमेशा आप लोगों को सिखाता हूँ, ये जो डेटा है ना दोस्तों, इसमें आप लोगों को बहुत सारी लेसन यहाँ पे सीखने को मिल सकते हैं। अगर आप सिर्फ इसको एज अ टाइम पास ही देख लोगे तो फिर ज़्यादा कोई आप लोगों को फ़ायदा होगा नहीं, बट इसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई रहती है। मतलब एक दिन में रिटर्न्स देख लेना, जिन्होंने आज निवेश किया होगा फॉर एग्जांपल दो सवा दो परसेंट के रिटर्न, ढाई परसेंट के रिटर्न, एक हफ्ते में जिन्होंने किया होगा उनको ज़्यादा कुछ नहीं, एक महीने वाले 6.66% के रिटर्न, तीन महीने वाले 25%, छः महीने वाले 65, देन एक साल वाले लगभग 280, दो साल वाले 800% से भी ज़्यादा के रिटर्न, 900 ही पकड़ लेना, एंड तीन साल वाले 686। अभी 4 5 10 ये तो और भी आना बाकी है। तो अगेन कह रहा हूँ, ये आप बहुत ध्यान से देख लेना, या इस कैटेगरी में जो लोग आते हैं ना, जिन्होंने मतलब डिक्सन को अभी अभी खरीदा होगा, या फिर मैं ये भी कह सकता हूँ, ये देखिए ये जो कैटेगरी है जो मैंने मार्क करके आपको बताया, ये सब अभी के अभी मतलब अभी अभी आए हैं मार्केट में, जिन्होंने अभी अभी निवेश किया। अभी चलो मान लेते कि इस कंपनीज में आपको रिटर्न मिल रहा है, बट ऐसी कंपनीज कोई हो सकती है जो कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है एंड आज आपको रिटर्न नहीं दे रहे, बट आप इसी कैटेगरी में आते हो। इसी कैटेगरी मतलब अभी अभी निवेश किया आप लोगों ने, दस बारह महीने हुए और आप चाहते हो कि बहुत ज़्यादा रिटर्न मिले, तो प्लीज़ ऐसे कंपनीज को निकाल मत देना। आप देख सकते हैं जैसे आपका टाइम बढ़ता है, एक साल वालों को देख लेना लगभग दो सौ तीन सौ परसेंट के रिटर्न, दो साल वाले तो उससे भी ज़्यादा नौ सौ परसेंट के रिटर्न। तो इस चीज़ों को हमेशा याद रखना कि टाइम मार्केट बोलता है ना कि अगर आप टाइम देते हैं हम लोगों को अच्छे कंपनी के साथ तो हम लोग ज़रूर उसकी कदर करके आप लोगों को रिटर्न देंगे। तो ये चीज़ें वर्क करती है, बट उसके लिए टाइम देना आना चाहिए। सुनने के लिए, बोलने के लिए बहुत आसान लगता है, बट एक्चुअल में वो चीज़ों को प्रैक्टिकली फॉलो करना भी उतना मुश्किल होता है। तो ये चीज़ें हमेशा देखनी चाहिए। आप देख सकते हैं Dixon Technologies ने जिन्होंने जिन्होंने होल्ड किया है उनको क्या कमाल के रिटर्न्स कमा के दिए हुए हैं। Then दोस्तों जो चीज़ मैं हमेशा आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ उनकी वेबसाइट में, उनकी वेबसाइट के ऊपर ही आ चुका हूँ। स्क्रीन छोटा है इसीलिए आप लोगों को प्रॉपरली वो, अ, विजुअल्स नहीं मिलते होंगे, बट कोई बात नहीं। ये देखिए डिक्सन के टेक, मतलब जो भी कंपनी अगर आप निवेश करते हो एंड अगर आपने उसकी कभी वेबसाइट ही विजिट नहीं की है, समझ लेना आज भी आप लोग तुक्का लगा के चल रहे हो। रिटर्न्स कितने भी हो जाए, हज़ार परसेंट के रिटर्न है, फिर भी आप तुक्के के साथ ही चल रहे हो, आपने वेबसाइट विजिट नहीं किया। कंपनी के बारे में सब कुछ चीज़ें आप लोगों को बेसिक बेसिक चीज़ें वहाँ पे मिल जाती है वेबसाइट से रिलेटेड। एंड ये देखिए वेबसाइट में यहाँ पे सारी चीज़ें बताई है कि कंपनी क्या-क्या काम यहाँ पे करती है। देखिए चेंज हो रहा है, मोबाइल फ़ोन हो, सिक्योरिटी की बातें हो, उसी के साथ साथ, अ, रिवर्स लॉजिस्टिक की बातें हो, मेडिकल की अगर हम लोग बात करें, याद है टेम्परेचर चेक करने के लिए कोविड से रिलेटेड, तो इसका भी निर्माण यहाँ पे इस कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिलते थे, सेट टॉप बॉक्स से रिलेटेड, रिमोट से रिलेटेड, अब सारी चीज़ें टेलीविजन से रिलेटेड, होम अप्लायंसेस, हर चीज़ में ये कंपनी यहाँ पे बिजनेस करती है एंड इसमें इसका मोनोपोली है। तो कैसे, तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा पीयर कंपैरिजन जिसमें ये कंपनी काम करती है। इलेक्ट्रॉनिक कंज्यूमर्स की अगर मैं बात करूँ तो देख लेना नंबर वन कौन है, ऑब्वियसली डिक्सन ही रहना चाहिए, बट उसके बाद की कंपनी देख लेना दोस्तों कितनी छोटी कंपनी है। देखो Dixon Technologies लगभग पच्चीस से छब्बीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है और उसके नेक्स्ट जो आने वाली कंपनी है मात्र साढ़े चार सौ करोड़ का उसका मार्केट कैप है। तो ये चीज़ें आप देख सकते हो कि कितनी बड़ी ये कंपनी यहाँ पे बन चुकी है, उसने अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया। अभी वीडियोकॉन तो मतलब समझ ही लेना ना के बारे, इसको कट ही कर दो, है ही नहीं, वो तो डी लिस्ट भी हो गई एंड उसके बाद बीपीएल भी खत्म हो गई। मतलब आप देख सकते हैं सारे कंपनीज अगर आप चेक करोगे किसी का भी पी रेशो कैलकुलेट होते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। तो यूजुअली यहाँ पे अगर कभी भी अच्छी न्यूज़ आती है तो सबसे ज़्यादा फायदा किसी को मिलता है तो Dixon Technologies इसका फ़ायदा यहाँ पे उठाती है। तो बहुत ही अच्छी तरीके से Dixon Technologies ने क्या किया, यहाँ पे देखा कि मार्केट खाली पड़ा हुआ है तो इसका फ़ायदा उठाया जाए, उन्होंने वो इसका फ़ायदा उठाया भी। ऐसे थोड़ी ना स्टॉक दो से बीस हज़ार जाएगा एंड उसके स्प्लिट हो जाने के बाद भी आज अच्छा खासा परफॉर्मेंस कंसिस्टेंटली देते चला जा रहा है। सो डेफिनेटली कंपनी ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा है। कंपनी के रिजल्ट्स की बात करें, सब कुछ चीज़ें बढ़िया ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलेगी। चाहे अगर हम लोग प्रॉफिट की बात करें या फिर अगर यहाँ पे ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट की बात करें, शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, सब कुछ बढ़िया है। देखो ईपीएस भी देख लेना, अर्निंग पर शेयर अच्छी तरीके से अभी तो पच्चीस सबसे हाईएस्ट लेवल पे ग्रो होते हुए देखने को मिला है। प्रॉफिट भी देखोगे तो पचास पचास था लगभग triple one and right now one fifty two, तो बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ नज़र यहाँ पे आ रही है। Then थोड़ा सा अगर मैं नीचे यहाँ पे चले जाता हूँ तो आप लोगों को मिल जाएगा शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप कह सकते हो प्रमोटर के पास थर्टी फाइव है, फॉरेन इन्वेस्टर लगभग बीस परसेंट लेकर बैठे हुए, डी की बात करें तो लगभग 11% है, पब्लिक की बात करें तो 34% है, राइट। तो हम कह सकते हैं कि सबके पास हम लोग कह सकते हैं ऑलमोस्ट बराबर का हिस्सा वो लेकर यहाँ पे बैठे हुए हैं। सो, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस ये कंपनी का हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। बात करें बचा हुआ आखिरी पैरामीटर वो रहता है बैलेंस शीट। दोस्तों ये जब तक आप इस चीज़ों के ऊपर सीरियसली नहीं देखोगे तब तक आप लोग ऐसे स्टॉक्स को नहीं खरीदोगे, राइट। 300, 500, 600, मतलब आप देख सकते हैं कितने करोड़ के रिजर्व है, अच्छे रिजर्व है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग देख लेना कंपनी के, और 56 करोड़ का कर्जा है, बट फ़र्क नहीं पड़ता है। जैसे मैंने कहा कि अगर कोई कंपनी आपको प्रॉफिट कमा कर दिखा रही है तो कर्जा अगर वो लेती है चल जाएगा, हाँ, बट अगर कर्जा ले रही है एंड लगातार लॉस, तो ऐसे कंपनी से मतलब रहना मतलब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। कैश की बात करें सत्ताईस, नाइन्टी सेवन, फोर्टी करोड़ का कैश। सो बैलेंस शीट भी हम लोग को ठीक ठाक यहाँ पे नज़र देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो Dixon Technology की बात करें, आज के दिन का फॉर्मेलिटीज़ देख लेते हैं। यहाँ पे 43% के डिलीवरीज देखने को यहाँ पे मिल रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लिया, बट गिरवी है कि नहीं वो देखना रह गया, तो चलिए वो भी चेक कर लेते हैं। तो कोई भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं, आप देख सकते हो। डिविडेंड इतना खास नहीं देते, हमें क्या करना है डिविडेंड? अगर वो कंपनी 2000 से ही 20000 जाती है तो 3-4 रुपए का डिविडेंड से हम क्या करेंगे जब कैपिटल गेन ही इतना सॉलिड मिलेगा। एंड आप देख सकते हो स्प्लिट के कारण ये कंपनी अभी हम लोग को सस्ते दाम के ऊपर देखने को यहाँ पे मिल रही है, वरना आज इसका दाम लगभग 22, 23, 25 हज़ार भी हो सकता था। सो हम कह सकते हैं कि अगर ये कंपनी ऐसे ही आगे बढ़ती रही, जो कि इसका परफॉर्मेंस अच्छा ही चल रहा है, हम लोगों ने रिसेंटली नंबर भी देखे थे, अच्छे नंबर से, उसके बिना थोड़ी ना परफॉर्मेंस देगा, तो ज़रूर आने वाले समय में ये और भी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे सकता है। जो कॉमन सवाल पूछा जाता है क्या वापस 20,000 आएगा? देखिए ऐसे 20,000 डायरेक्टली ब्लाइंडली नहीं बोल सकते आप लोग, चाहे वो शेयर आपके पास हो मेरे पास हो, हम ज़रूर चाहेंगे 20 के, हम तो चाहते 30,000 चले जाए, बट हमें देखना है कि कंपनी का परफॉर्मेंस कंसिस्टेंट रहना चाहिए। अगर वो रहेगा तो डेफिनेटली वो जा सकते हैं। अभी क्वार्टर वन के नंबर आएंगे वहाँ पे प्रूफ करके दिखाए, नेक्स्ट क्वार्टर टू के आएंगे वहाँ पे प्रूफ दिखाए करके, 3 4, अगर क्वार्टरली ऐसा परफॉर्मेंस प्रूव करते ही रहेगी तो कंपनी धी-, ऊपर ही जाने वाली है। और Stock Market में अच्छे स्टॉक्स ऐसे ही वर्क करते हैं, बीच में कभी थोड़ी सी थकान महसूस करते हैं बट ओवरऑल उनकी जर्नी ऊपर ही जाती है। सो Dixon Technology जरूर हम लोग कह सकते हैं अभी तक कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत सॉलिड है, पार्टनरशिप भी इनके बहुत सॉलिड है, पीएलएस स्कीम का मैक्सिमम फायदा इन्होंने उठाया हुआ है। प्लस खास करके अगर हम लोग बात करें डिजिटल इंडिया की, अगर हम लोग बात करें या फिर सरकार के भी जो अलग-अलग हम लोगों को प्रोजेक्ट्स देखने को मिलते हैं उसमें भी इस कंपनी का अच्छा योगदान देखने को मिल रहा है। चाहे वो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग की बात करें या फिर अगर मैं एलईडी की बात करूँ तो राइट, तो इसमें इस कंपनी का अच्छा योगदान है। बीच में कोविड हो गया तो जैसे मैंने आपको बताया ना कि टेम्परेचर चेक करने की मशीन, तो ये भी थर्मामीटर आप बोल सकते हो, पता नहीं एग्जैक्टली उसको क्या बोलते हैं, बट येस वो भी बनाने का काम यही कंपनी करती है। तो इस तरीके से फ़ायदा अलग-अलग इक्विपमेंट्स बनाती है, ऐसा नहीं कि एक ही चीज़ बनाती है, तो फ़ायदा इसका बहुत सारा अच्छा खासा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो डेफिनेटली Dixon जिसके पास रहेगा वो आगे यहाँ पे कंटिन्यू कर सकता है, बट अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन मत रखना सर क्या फटाफट कल के दिन ही जाके रिटर्न्स मिलना शुरू होंगे, ऐसा नहीं। बट कंपनी अच्छी रहेगी तो धीमे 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 करके एंड स्लोली ही जानी चाहिए, जितना स्लोली जाती है ना उतना हम कह सकते हैं वो तेज़ी टिकती है। जो फटाफट ऊपर जाने वाले स्टॉक आप देख सकते हो कितने सारे स्टॉक है, फटकर नीचे भी आ जाते हैं।
तो ये चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, अगर आपके पास डिक्सन है ज़रूर इसको होल्ड करके चलना। बहुत सारे आज ही हम लोगों ने बहुत सारे कल परसों भी बहुत सारे बड़े-बड़े डील्स होते हुए यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिले हैं, इसके चलते भी इस स्टॉक को हम लोगों को फ़ायदा होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। अगेन कहना चाहूँगा, अगर कोई यहाँ पे फ्रेश बाइंग करना चाहता है तो वापस कह रहा हूँ कि कंपनी के क्वार्टरली नंबर जब आते हैं उनको देख लेना, उसके बाद आप लोग मतलब आपके पास अच्छा खासा ऑप्शन रहेगा कि कंपनी अगर अच्छा कर रही है तो डेफिनेटली आप लोग खरीद सकते हो। सर ये महंगा हो जाएगा, अरे महंगा कितना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा 200-300 रुपये, उसके बियॉन्ड तो नहीं, बट आपको एक मतलब बोलते हैं ना एक पैरामीटर मिल जाता है, रीज़न मिल जाता है कि चलो कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया हम लोग खरीद लेते हैं। ऐसा ही जाके डायरेक्टली कोई भी सिचुएशन में बाय नहीं करना होता है, कुछ चीज़ों को देखकर ही आप लोगों ने डिसीजन वहाँ पे लेना होता है, राइट। सो आई आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।